एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो न्यूज़ में थी। इवन अगर आप लोगों ने द हिंदू एडिटोरियल फॉलो अगर आप लोगों ने कर आ, करते रहते हैं तो ये टॉपिक डेफिनेटली आपको दिखा होगा। तो मेनली यहाँ पे India Ryzen India rhino vision जो है 2020 इसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसकी मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, कैसे राइनो की ट्रांसलोकेशन के द्वारा जो इकोलॉजिकल बैलेंस को प्रोटेक्ट किया जाने की बात हो रही है यहाँ पे, इसके बारे में बात करेंगे। वन हॉर्न राइनो जो है यहाँ पे, वन हॉर्न राइनो के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे, अलग अलग जो राइनो की स्पीसीज के बारे में डिस्कस करेंगे। और मेनली यहाँ पे जो आईयूसीएन की जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड और वल्नरेबल स्टेटस क्या है, अलग अलग जो एशिया में पाए जाने वाले जो वन हॉर्न राइनो की स्टेटस जो है International Union of Conserving Nature. तो देखिए from environmental science point of view के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहेगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। और इस वीडियो का जो नोट है आपको हमारे वेबसाइट में मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो रिसेंटली जो India Rhino Vision 2020, जिसको शॉर्ट फॉर्म में IRV 2020 भी बोला जाता है, ये न्यूज में थी because जो आसाम के मानस नेशनल पार्क है तो मेनली दो जो वन हॉर्न राइनो वहां पे ट्रांसलोकेशन किया गया था, तो ये उस टाइम में न्यूज में थी। तो ऐसे न्यूज में देखिए कभी-कभी न्यूज बहुत छोटी है लेकिन उससे रिलेटेड काफी कुछ प्रश्न यहाँ पे बन सकते हैं और उसी से रिलेटेड आपको मेंस या फिर प्रीलिम्स में सीधे सवाल पूछे जा सकते हैं। तो एनालिसिस के लिए आपके पास जो स्टेट्स या फिर जो इंफॉर्मेशन होना बहुत ही जरूरी है। तो मेनली देखिए 2020 में, अभी तो 2021 चल रही है, तो 2020 में अगर देखेंगे regarding IRV Indian rhino vision के तहत एक राउंड ऑफ राइनो ट्रांसलोकेशन, यानी कि एक जगह से कुछ राइनो दूसरे जगह में रीलोकेट करना, तो यही इसका मेन ऑब्जेक्टिव है। तो ये 8 बार 2020 में किए जा चुके थे। तो अगर देखेंगे इनमें से, अगर देखेंगे कि जो मानस नेशनल पार्क में Kaziranga national park, Orang national park और पोबिटोरा नेशनल पार्क, ये जो है सॉरी पोबिटोरा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यहाँ पे, आ, इन तीनों जगह से जो राइनो को डिसलोकेशन होने की बात हो रही थी, लेकिन ये मटेरियलाइज नहीं किया जा सका। तो अगर देखेंगे कि मानस नेशनल पार्क, तो मानस नेशनल पार्क इसको जो है बेस्ड ऑन राइनो रिलोकेशन, क्योंकि अगर देखा जाए आईआरवी का मेन मकसद ही क्या है कि काजीरंगा नेशनल पार्क में राइनो की डेंसिटी बहुत ज्यादा है। पूरे दुनिया की लगभग वन हॉर्न राइनो जो है एशियन इंडियन राइनोसोरस जो बोला जाता है, 85% जो है सिर्फ काजीरंगा नेशनल पार्क में ही पाया जाता है। तो वहां से मानस में अक्सर जो है ट्रांसलोकेट किए जाते हैं और इससे जो है जो डेंसिटी अगर बोलेंगे हम मानस नेशनल पार्क की ग्रेजुअली बढ़ती हुई आ रही है। और इसी के वजह से 2011 में जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला था मानस नेशनल पार्क को।
Then आगे बढ़ते हैं यहाँ पे जो रिगार्डिंग Indian Rhino Vision, तो ये लॉन्च किया गया था 2005 में और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि 2020 तक जो है Indian जो राइनोसोरस यानी कि जो एक सींग वाला जो गेंडा है यानी राइनो है उसके पॉपुलेशन लगभग 3000 तक करना इसमें। तो यहाँ पे मेन सात प्रोटेक्टेड एरियाज जो आसाम में चुने गए हैं, तो मेनली 2020 तक ये चुने गए हैं कि यहाँ पे राइनो की डेंसिटी एक्चुअली यूनिफॉर्म करनी है, यूनिफॉर्म नहीं तो एटलीस्ट थोड़ी सी बढ़ानी है। काजीरंगा में तो ऑलरेडी यहाँ पे काफी ज्यादा है। तो अगर देखें ये सात प्रोटेक्टेड एरिया कौन सी है, Kaziranga, Pobitora, Orang national park, Manas national park, Laokhowa wildlife sanctuary, Burhasapori wildlife sanctuary और डिब्रू सैखोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ये जगहों जो को अभी जो आसाम में प्रोटेक्टेड एरिया के हिसाब से घोषित किया गया है। तो मेनली यहाँ पे IRV 2020 में अगर देखेंगे तो वाइल्ड टू वाइल्ड ट्रांसलोकेशन यानी कि एक जगह से दूसरी जगह, यानी कि जहां पे राइनो की डेंसिटी ज्यादा है वहां से जो है कम डेंसिटी वाले जगह तक यहाँ पे ट्रांसलोकेट करने की बात होती रहती है। तो मेनली IRV यानी कि Indian Rhino Vision 2020 ये एक जॉइंट कोलैबोरेटिव एफर्ट है। अलग अलग यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व है, जैसे कि इंटरनेशनल राइनो फाउंडेशन, इसके बारे में भी बात करेंगे हम, Assam forest department, Bodoland territorial council, world wild fund India, US fish wildlife services. तो यहाँ पे अगर बात करेंगे जो इंटरनेशनल राइनो फाउंडेशन, तो वहां पे अगर उनके स्टेट्स के हिसाब से अगर देखा जाए, जो व्हाइट राइनो या फिर ब्लैक राइनो अगर देखेंगे, ये जो है दो सींगों वाली है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पर्टिकुलर दो में दो सींगों, ये अफ्रीका में पाया जाता है। और व्हाइट राइनो जो है ये बहुत ही ज्यादा एकदम हम बोल सकते हैं कि कुछ ही स्पीसीज जो है यहाँ पे बची हुई है। तो IUCN यानी कि international union of conservation conserving nature, इसके स्टेटस के हिसाब से ये नियर थ्रेटन कैटेगरी में है। एस्टिमेटेड पॉपुलेशन पूरे दुनिया में सिर्फ 18,000 ही बची हुई है। Then अगर बात करेंगे हम अफ्रीका में जो ब्लैक राइनो है, ये एस्टिमेटेड पॉपुलेशन जो है 5630 बची हुई है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्टेटस पे है यहाँ पे। और अगर बात करेंगे एशिया में तीन प्रजाति पाए जाते हैं, जो greater one horn rhino, Javan rhino और Sumatran Rhino. तो इसके बारे में बात करेंगे हम। तो देखिए यहाँ पे ग्रेटर वन हॉर्न राइनो में अगर देखेंगे एशिया में तीन प्रजाति पाए जाते हैं। ग्रेटर वन हॉर्न राइनो यानी कि जिसको साइंटिफिकली राइनोसोरस यूनिकॉर्न बोला जाता है, Javan राइनो और Sumatran Rhino. मेनली देखिए ये राइनो की जो यहाँ पे पोचिंग होती है, इसकी जो सिंग है उसका मेडिसिनल पर्पसेस के लिए भी उसको मारा जाता है, या फिर हैबिटेट लॉस। अगर देखेंगे आसाम में, अगर देखेंगे यहाँ पे बाढ़ के वजह से, यहाँ पे या फिर जो गाड़ियों की ट्रांसपोर्टेशन के वजह से, या फिर अलग अलग बहुत सारे फैक्टर्स के वजह से यहाँ पे हैबिटेट लॉस के वजह से भी यहाँ पे पॉपुलेशन की काफी कमी आती हुई दिखाई देते हैं। तो अगर बात करेंगे यहाँ पे Javan और Sumatran Rhino, ये दोनों जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्टेटस पे रखा गया है यहाँ पे।
और जो ग्रेटर वन हॉर्न राइनो यानी कि जिसको इंडियन राइनोसोरस भी बोला जाता है, तो इसको जो है आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर वेलनरेबल कैटेगरी में रखा गया है। तो ये तीनों ही जो प्रजाति है एशिया में पाया जाता है, इसको जो है साइट्स के अंदर अपेंडिक्स वन में रखा गया। तो ऐसे छोटे छोटे प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं कि तीन प्रजाति कौन सी है और इन तीन प्रजाति को कौन से कौन से कैटेगरी में रखा गया है। एनवायरमेंटल साइंसेस में ऐसे टॉपिक अगर आपको पूछा गया तो काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो ग्रेटर वन हॉर्न राइनो ये जो है regarding the wild life protection act 1972 के हिसाब से इसको शेड्यूल वन के अंतर्गत रखा गया था। तो ये जो है वल्नरेबल, यानी कि अभी जो है इसकी प्रोटेक्शन में काफी हद तक यहाँ पे जो सुधार हुई है, यहाँ पे काफी हद तक यहाँ पे काम किया जा रहा है। लेकिन अगर देखा जाए पूरे दुनिया के मुकाबले यहाँ पे पॉपुलेशन काफी ज्यादा कम है, भले ही यहाँ पे पॉपुलेशन बढ़ रही है लेकिन पॉपुलेशन जो यहाँ पे बहुत ही ज्यादा कम है, तो इसके लिए भी यहाँ पे सोचनी चाहिए। तो मेनली यहाँ पे ऑब्जेक्टिव यही कि राइनो की ट्रांसलोकेशन होनी चाहिए, यानी कि एक जगह पे राइनो की डेंसिटी नहीं बढ़नी चाहिए, यूनिफॉर्म होनी चाहिए। और दूसरी बात क्या है कि पॉपुलेशन की इंक्रीज होनी चाहिए और इकोलॉजिकल बैलेंसेस में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ताकि बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन को मेंटेन किया जा सके। तो ये था हम लोग का complete analysis regarding the India rhino vision 2020 के हिसाब से। अलग अलग एंगल से यहाँ पे हम लोगों ने डिस्कस किया, प्रीलिम्स, मेंस या फिर इंटरव्यू में भी यहाँ पे आपको अलग अलग तरीके से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियो बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्ड वर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।